अब जरा इस क्लिप को भी देख लीजिए इसे देख कर आप जरूर चौक गए होंगे कि भला ऐसा आखो वाला भी कोई पेड़ होता है क्या तो जरा एक मिनिट ठहरिए ये कोई आखो वाला पेड़ नहीं बलकि इस पेड़ पर बैठा एक आउल है जिनका नाम इस्टन स्क्र कर ली तो ये पूरी तरह से पेड़ में ही मिक्स हो जाता है इस हालत में किसी के लिए भी ये बता पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि ये सिर्फ पेड़ है या पेड़ पर कोई आउल भी बैठा है अब बात करें इसके रहने की तो सूखा हुआ पेड़ इसका पसंदी बसे रहा होता है क्योंकि सूखे पेड में ये खुद को आसानी से छुपा लेता है